Very very good evening to all of you dear students. तो एक big announcement है आपका मैथ्स के बैच को लेकर के। लगातार बच्चे क्वारी भी कर रहे थे, पूछ भी रहे थे सर कब से हमारा जो है business maths का बैच स्टार्ट है। तो डियर स्टूडेंट, आपका business maths की क्लासेस कल शाम को आपका सिक्स पी एम आपका स्टार्ट है। तो आपकी जो टाइमिंग रखी है वो T T S six P M है। ये अनाउंसमेंट, अब ये big announcement क्यों है उस बात को जरा समझिए पहले, क्योंकि आपके पास में business maths एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर के पूरी तरीके से एप्लीकेशन ही है। और एक अच्छी बात है कि आप लोगों को business maths पढ़ने का मौका मिल रहा है। उसके पीछे रीजन क्या है, आगे आप जब ग्रेजुएट हो जाएंगे उसके बाद आप बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट है, जैसे कि आपको स्टैटिकल डिपार्टमेंट है इंडिया गवर्नमेंट के अंदर, गवर्नमेंट जॉब के अंदर। तो बहुत सारे डिपार्टमेंट ऐसे हैं जहां पर आपसे कंपलसरी कह देते हैं कि आपको फॉर्म तभी आप अप्लाई कर सकते हो जब आपके पास में business maths और स्टैट्स आप लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है। दोनों मैंडेटरी होती है। मैं ये नहीं कह रहा कि सभी में business maths एंड आपका स्टैट्स मांगते हैं, लेकिन बहुत सारी जॉब्स ऐसी हैं, गवर्नमेंट जॉब खासकर ऐसी हैं जहां पर आपसे business maths और स्टैट्स आपके कॉलेजेस के अंदर होने चाहिए। और प्लस में उसमें जो है एक परसेंटेज की भी रिक्वायरमेंट होती है कि आपका जो है सिक्सटी परसेंट आपका रहना चाहिए। कैटेगरी का बच्चा है तो परसेंटेज रिक्वायरमेंट हटाई हुई है। अब वो लेटेस्ट न्यूज है कि परसेंटेज अभी रिड्यूस उसको कर दिया या इस साल हट जाएगी, लेकिन सब्जेक्ट मैंडेटरी किया हुआ है आपका कि business maths और आपके पास में स्टैट्स दो अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं आपके, पर आपको स्टैट्स आगे पढ़ने को मिलेगा नेक्स्ट semester में। तो ये दोनों सब्जेक्ट आपको पढ़ने को मिल रहे हैं, इसके लिए आपके लिए ऑप्शंस ज्यादा खुल जाते हैं। बहुत अच्छा रीजन है। साइंस बैकग्राउंड के जितने बच्चे हैं वो सारे आउट हो जाते हैं क्योंकि उनके पास ना business maths और स्टैट्स नहीं रहती है। आर्ट्स बैकग्राउंड के जितने बच्चे हैं वो सारे एलिमिनेट हो जाते हैं। कॉमर्स में जनरली प्रोग्राम वाले बच्चे बचने के चक्कर में सब्जेक्ट से वो वैसे ही सारे आपके जो है कुछ बच्चे, काफी हद तक बच्चे वो वहां से आउट हो जाते हैं। खैर प्रोग्राम में भी ऐसा रहा है और था भी, और पहले भी बच्चों ने करा है, business maths स्टैट्स पढ़ा हुआ है, उन बच्चों ने नौकरियां भी ली हुई है प्रोग्राम के अंदर। लेकिन बच्चे कई बार जब ऑप्शन में आ जाता है तो बच्चा उसको स्किप करने की कोशिश करता है कि भाई टफ सब्जेक्ट है छोड़ दो। तो कहीं ना कहीं आपका कंपटीशन नहीं तो आर्ट्स वाले स्टूडेंट के साथ में, ना ही आपके साइंस वाले के पास में, और कॉमर्स में भी प्रोग्राम वाले के पास में नहीं है, सिर्फ बच गया आप ऑनर्स वाले। और ऑनर्स में भी कुछ बच्चों को मालूम है वो जॉब क्या है। खैर मैं आगे बताऊंगा आपको उन जॉब्स के बारे में। तो फिलहाल आपके लिए business maths और स्टैट्स को पढ़ने के बाद एक ऐसे कंपटीशन में पार्टिसिपेशन आप करने वाले हैं जहां कंपटीशन है ही नहीं, जहां लोग ही नहीं मिलेंगे, तो बहुत ईजी हो जाता है। हंड्रेड में से मैंने देखा है कि थर्टी फाइव और फोर्टी मार्क्स वाला फाइनल सिलेक्शन लेके गया है, इतना कम कंपटीशन होता है। तो इसकी यूटिलिटी इसलिए बहुत ज्यादा है। और आगे आप एमबीए करेंगे तो एमबीए के अंदर आपके सब्जेक्ट्स में definitely business maths and stats रहने वाला है हंड्रेड परसेंट। तो आगे के लिए आपका एक अच्छा बेस यहां से बनेगा।
नहीं तो वहां पर आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है कैट के अंदर। ये यूटिलिटी है business maths एंड स्टैट्स की, और कॉन्ग्रेचुलेशन कि आप लोगों को ये सब्जेक्ट अभी से पढ़ने का मौका मिल रहा है। अब अनाउंसमेंट मेरी ये थी कि आप में से वो स्टूडेंट्स, क्योंकि देखिएगा कि आपकी अगर शुरुआत सही तरीके से होती है और आप एक सिस्टमेटिकल ऑर्डर को फॉलो करते हो तो चीजें आपके लिए कंफर्टेबल और ईजी रहती हैं। और अगर आप चीजों को अगर आप सिस्टमेटिकल ऑर्डर से फॉलो नहीं करते हो तो वो आसान चीज भी आपके लिए बहुत पहाड़ बन सकती है। अगर मुझे थर्ड फ्लोर पे जाना है और मैं सिस्टमेटिकली ऑर्डर को फॉलो करता हूं तो मैं इजीली चला जाऊंगा, बट अगर मैं उसी को उल्टा जा, उल्टा जाने की कोशिश करूं तो वही एक इजी काम मेरे लिए कितना डिफिकल्ट हो जाएगा। तो वो बच्चे जिनका एक तो मैथ्स बैकग्राउंड नहीं रहा, रहा तो इतना अच्छा मैथ्स नहीं रहा, उसके बाद भी अगर वो कोर्स के बीच में ज्वाइन करते हैं तो हो जाएगा, क्लासेस होंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस पड़ी रहेंगी, आप शुरू से देख सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन जब आप आगे भी ज्वाइन करोगे और वो हड़बड़ाहट में पढ़ोगे, एक तो पहले ही मैथ्स का फोबिया है और जल्दबाजी में पढ़ोगे तो आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करेंगे और बढ़ाएंगे, उस समय पैनिक सिचुएशन ही फेस करेंगे और उसके अलावा कोई सॉल्यूशन नहीं रहेगा। जब आपको आगे भी पढ़ना है एक महीने बाद भी, तो आप अभी से पढ़ो उन चीजों को, क्योंकि आपके कोई फीस में तो फर्क इससे पढ़ना है नहीं, फीस आपने उतनी देनी है। तो आप में से वो बच्चे जो कि अभी तक business maths के बैचेस में एनरोल नहीं हुए हैं, कल से मेरा क्लास स्टार्ट है, आज आप अपने आप को एनरोल कर लेंगे। और मैं आपको बता देता हूं, मेरा business maths की जो फीस है वो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के आसपास रहती है। ऑफर वगैरह फेस्टिवल वगैरह में ऑफर्स हमारे आते हैं तो वो हमारा जो है ट्रिपल नाइन वगैरह के आसपास रहता है। लेकिन इस समय बैचेस स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं जितने बच्चे हैं आ जाए एक बार। उसके पीछे रीजन ये है कि ताकि आप बीच में आकर के आप फिर प्रॉब्लम होंगे और आपके अननेसेसरी डाउट्स आएंगे। उससे बेटर है कि आप पहले आ जाओ और आप इस समय जो है चार सौ निन्यानवे रुपए, आप यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन पे भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप सिर्फ इस फीस को पे करें। और आपका ये फीस पर, पर मंथ का नहीं है, आपका एग्जाम्स तक का है। अगर आपका एग्जाम नवंबर के जगह दिसंबर में चला गया, दिसंबर तक पढ़ाएंगे, जनवरी में चला गया, जनवरी तक पढ़ाएंगे आपको, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है, ठीक है, तब तक की फीस आपकी कुल मिलाकर के इतनी ही फीस है। तो सभी बच्चे एनरोल हो जाइएगा और बिल्कुल आप बेफिक्र हो, हो जाइए, क्योंकि मैं कल पढ़ाऊंगा। तो अ-, कल मेरा टॉपिक कौन सा होने वाला है, कैलकुलस। मैं बता देता हूं आपको इसके बारे में थोड़ा सा कि आपके पास में जो क्वेश्चन फर्स्ट है, कैलकुल आपके पास में business maths में जो फर्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा वो मैट्रिक्स से आएगा, ठीक है बच्चे। फर्स्ट क्वेश्चन आपका मैट्रिक्स से, क्वेश्चन नंबर टू आपका और एक क्वेश्चन नंबर आपका थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर, पांच क्वेश्चन होते हैं आपके पास पे। ये आपका एक चैप्टर आपका मैट्रिक्स, क्वेश्चन नंबर टू आपका लीनियर प्रोग्रामिंग और ये मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस। और कैलकुलस की क्या इंपॉर्टेंस है, कैलकुलेशन के आपके दो क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर आपके पेपर में। यही पांच सवाल, यही तो फायदा है, तेरह साल से पढ़ा रहा हूं, आपको बता दूंगा कि कौन से नंबर पे और क्या ऑप्शंस में रहने वाला है, ताकि आपकी प्रिपरेशन उसी शेप में हो। मैं आपको किसी चैप्टर के सौ सवाल नहीं करवाऊंगा, एक चैप्टर के मैं आपको बीस सवाल करवाऊंगा, पच्चीस सवाल करवाऊंगा, उसी पच्चीस में से ही पेपर में आपका आएगा और उसके ब्याह पर आप कोई भी सवाल कर सकते हैं। तो इतनी अच्छी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी। तो कम क्वेश्चंस करने हैं बट एक्यूरेट एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना है हमें। तो यहां पर बच्चे आपके पास में ये दो क्वेश्चन कैलकुलस, कैलकुलस में क्या है, कैलकुलस में आपको डिफरेंशिएशन भी है, कैलकुलस में आपका इंटीग्रेशन भी है, कैलकुलस टू में आप इंटीग्रेशन आप फॉलो करेंगे, कैलकुलस के अंदर आपका इकोनॉमिक्स का बहुत ज्यादा यूज भी है। लाइक कैलकुलेशन वन, इसको बेसिक कैलकुलेशन भी कहते हैं। Concept of rules of differentiation, आपको रूल और डिफरेंशिएशन समझना पड़ेगा। Concept of margin analyse, marginal revenue, marginal cost, concept of the elasticity of demand and supply. तो बच्चे यहां पर आप देखेंगे ये सिर्फ और सिर्फ ऑफर मैं पहले भी तो बता देता हूं, जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं किसी भी स्टूडेंट्स को इस रेट पर ये जो है बैचेस नहीं मिलते हैं। बट आप आज रात को बारह बजे तक का टाइम है, ट्वेल्व नून, क्योंकि ये जस्टिफाई नहीं है उन स्टूडेंट के साथ में जिनको जो है इसके नॉर्मल प्राइजेस पे जिन्होंने कोर्स को लिया है, इसलिए हम इसको ज़्यादा दिनों तक और नहीं कर सकते। मैक्सिमम से मैक्सिमम बारह बजे तक करेंगे और बारह बजे तक फिफ्टी स्टूडेंट्स ही हम लेंगे, इसके बाद हम नहीं लेंगे। ठीक है, ऑलरेडी काफी बच्चे एनरोल हो चुके हैं, पचास बच्चे तो अभी ही अगले दस मिनट में ही हो जाएंगे, इस बात की भी गारंटी है। उसके बाद दस मिनट में होते ही बंद हो जाएगा, फिर बारह बजे का भी ये नहीं जाएगा। तो आप जैसे भी होंगे जल्दी से आप इस चीज को आप अपना कर लें। तो आपके पास में, आ, maximum minimum revenue cost, profit economic and order quantity, जो कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट का भी एक पार्ट है, and optimum rate, uh, trade in time, ये बहुत सारे पार्ट है जो कि कैलकुलस वन का पार्ट है, बेसिक कैलकुलस का पार्ट है। लेकिन कल की क्लास होगी, बड़े प्यार से बड़े मोहब्बत से शुरुआत करेंगे। डिफरेंशिएशन क्या होता है, डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं, क्वोशेंट रूल क्या होता है, प्रोडक्ट रूल क्या होता है, बड़े बेसिक से स्टार्ट करेंगे। उसके बाद इकोनॉमिक्स के टॉपिक से धीरे धीरे इसको टच करेंगे और बड़े इजीली इसका आंसर निकालेंगे, आपको मजा आ जाएगा business maths पढ़ करके। तो लेकिन पहले क्लासेस कल का आप मिस मत कीजिएगा। और आपके पास में आज रात को बारह बजे तक का टाइम है, आप अपने आप को एनरोल कर लें अगर आप डिस्काउंट चाहते हैं। उसके बाद आपके लिए कोई डिस्काउंट नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी बच्चों को जो पेड कोर्सेज में है ये इससे ज्यादा का है। ठीक है बच्चे, बच्चे इंटीग्रेशन भी है, डिफरेंशिएशन भी है, बट पूरे इलेवंथ वाली है ट्वेल्थ वाली है वैसा बिल्कुल भी नहीं है। एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन है, एप्लीकेशन ऑफ डिफरेंशिएशन है। ट्वेल्थ में तो आपका इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन में ट्रिग्नोमेट्री भी था, यहां ट्रिग्नोमेट्री नहीं है, यहां एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है कि आप यहां पर कितने यूनिट का प्रोडक्शन करें जिससे कि आपका कॉस्ट मिनिमम हो जाए, आप कितने यूनिट का आप सेल करें जिससे आपका प्रॉफिट मैक्सिमम हो जाए, मतलब एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन। आप एक फर्म चला रहे हैं ना, आप बिजनेस चला रहे हैं, तो आपको कॉस्ट रिड्यूस करना है, अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, बट वो with the help of integration and differentiation से रहने वाला है। तो ठीक है, अब आपके जो है इस बात का आप ध्यान रखेंगे। मिलते हैं कल शाम को छह बजे पहली क्लासेस के साथ में। जितना बताना था सिलेबस के बारे में बता चुका हूं, बैच अनाउंसमेंट मैं पहले कर चुका हूं। अब जब मैं क्लास में होऊंगा तो मैं ऐसे किसी भी टॉपिक के ऊपर बात नहीं करूंगा, एक आपके कंटेंट ओरिएंटेड बात होगी, कंटेंट ओरिएंटेड ही आप जो है अपने डाउट्स और बुक्स आप पूछेंगे। ठीक है, मिलते हैं कल six P M. Thank you ji, thank you so much.